राइबरेली रोड इस्थित नैन खेड़ा के पास संदिक्द परिस्थितियों में पंचर बनाने वाले युवक का मिला शब जांच में जुटी पुलिस नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम न्यूस 24 और मैं हूँ आपके साथ प्रियंका रावत बारबंकी जनपत के कोतवाली हैदरगड छेत्र अंतरगत राइबरेली रोड इस्थित नयन खेड़ा गाउं के समीब का है जहां पर 6 माह पहले से पंचर की दुकान चला रहे एक युवक का शफ संदिक्द परिस्थितियों में गाउं के बाहर जाडियों में से बरामत किया परिजनों के मुताबिक मृतक युवक की धारदार हतियार से हत्या की आशंका जताई जा रही है सूचना पर पहुची कोतवाली हैदरगड पुलिस ने शेफ को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए जिला मुख्याले भेज दिया है वही मामले पर पुलिस का कहना है कि प्रतम दृष्टी में सड़क दुरगटना में युवक की मौत होना प्रतीत हो रहा है विलाल शेफ को पोस्ट माटम के लिए भेजा गया है पोस्ट माटम रिपोर्ट आने के बाद मौत का कारण इस पश्ट हो पाएगा प्राइम न्यूस 24 के लिए वेद प्रकाश्तिवारी की रिपोर्ट कि लेट के लेट लाग उन्य का लोट कर जा है तो सब जागे हार भाएग वह करें लेट है उट आप नियूस पूंद लेगा इस अफिक दो नियुक्त है तो इक लिए समय की घड़ना है कितने बज़े कि एक बज़े पंचर जुलत रहा जुनके सब्सक्राइब क्या नाम है आपका मालती जी घड़ना कैसे कुछ आपको जानकारी है इसके बारे में इनका पहले किसी से बवाद था क्या कितने दिन से यहां पर पंचर का काम कर रहे हैं भी किसी से बवाद नहीं था नहीं तो आपको किसी पर सखाए कि जो है किसके द्वारा ऐसा किया है इसकी तहरीर थाने पर आपने दी है